मधू फुलिम्स में आपका स्वागत है मधू फुलिम्स चैनल को सस्क्राइब करने के लाल बटन को दबाएं और नए नए गानों को सबसे पहले सुनने के लिए घंटी को दबाएं और वीडियो पसंद आये तो लाइक बटन जरूर दबाएं अश्कार सुदीर जी लाइसिटी से अक्षे आनंद बोर रहे हैं खेसारी लाल यादब ने आप पर आरोप लगाया है कि वैसाली में उनके कारिक्रम में आपने उपद्रब करवाया आपकी क्या इस पर जवाब है लेकिन सबसे बदी बात तो ही है कि बहुत दुखद घठना है कि किसी कpitालाकार सेसा हो रहा है प्रेंटै मक्रइपी अचैन सबसेब्रबी बात है कि भेसाली और मकॉरर कजलिस्वार्टी में था बेसाली और मकॉशब दूरीड़네 सर्थ 1000 ृगありがとうございます किसी फेस्बुक पोस्ट का खेसादी लाली आदम ने जिक्र किया है कि आप उनसे दुश्मनी करना चाह रहे है और आपको भी मालूम होना चाहिए कि असलीलता को देखकर बिहार की जंता जागनी तो चुकी है बिहार की जंता नहीं चाहती है कि कोई अब असलीलता से भीड़ान से तो वो भी आपके साथ चलेंगे मगर आप उनके कारिक्रम में इस तरह से ना करणा नहीं है आप मीडिया आप पर पर लिजे बैसाली का पर साथन जो पहला आरूप कर रही है कि तिकट को लेकर वहां पर जगरा हुआ है बलकि मुझे तो लगता है कि जाथी ए इंसा भी भरकार है वह पार बार करते हैं हम जादो वो सख्यूनि जाओ झे बठाएंगे मेरा नाम ले गया यह कि पहले हम हमने असरतागी जो कि आ है हमने असरता का भйरोग्त किया था तो हिंसे के उनको कि लगता हो कि गानागानड परेक्प्र दिक्क्तम रहा है होता के उनके नाम नाम संव आपनाधर है चिले मेरा नाम ले रहे हो उनके बैसायद इसी क्वुण तुम पर्क प्रता हो तास्रिन के मेरे गातर वह पहता हमारे हैं लोगता हो कि उनके अस्रिंटा विलों परहने से विएर की जनता जागी रिच्पिये तो फ़ार नाहीं, तो हम प्रता हो एन प अश्रिये हैं, प्रता तो बात मतलब कि यहां पर महाराज गंज चीट को ही लेकर कॉंस्लिक्ट हो रहा है आपके हैं अच्छा और राजनीतिक मजबूत करने के लिए राजनीति को सुधीज पर इस तरह क्या आरोफ लगा रहा है अच्छा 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 असलीलता के खिलाफ जो आप लड़ाई चला रहे हैं उसमें पवन सिंग निरहुआ हैं यह लोग के भी खिलाफ आप आवाज बुलंद रहा हैं निसी जो भी बिहार में बिहार की धर्ति असलीलिहहा असलील बिहींग ज़िए निरहुआ हो तको जवाब दियगाएं उसको जवाब दे रही हैं उनके खाना नहीं सुन रही है, देखी रहे हैं आप कि जगा जगा कहीं भी हो, चोटे-चोटे ब्यास भी जो गड़ा रहे हैं जाओ जाहत में, वहाँ पर भी लोग गड़ा सुना इंटार कर रहे हैं तो मतलब आपका साफ-साफ यही कहना है कि जिन लोगों ने उपद्रफ किया, उसके कारण कुछ और थे, वो कहीं भी सुधीर सिंग से जुड़े वे नहीं है मुझे पूरा बरोसा है कि दोचार पर निर के अंदर समय के सामने सब्से बाते आ जाएगा, लगवर सब्से बाते आ चुका है मैं असलिता का बिरोस कर रहा हूं, मैं खेसारी का बिरोस कर रहा हूं, जरुख नहीं करता हूँ, और अपने अमANTरीछ भी किया है कि अगर कोई मन मान भेत थो वाब आपके साथ बैठें, बिटकर कि अगर थोरा सा आता हए कि ईधर बैट चोटा भाई। मिखें मुझे कोई से बनना उन पर नहीं है, कि तालिम बंदा है, कि मुझे उसमें कोई ज्यादा इंट्रेस्ट नहीं है कि मुझे लग रहा है कि अब मुझे में इंट्रेस्ट लेने लगे है हाँ और जिस तरह से एक के बाद एक उनके बयानों में आपका नाम सामने आया है इसे भी यह चीज दिख रही है कि आपको नहीं लग रहा है कि क्या आपको नहीं लग रहा है कि कर दुके लेकर सबस्ट रहा है 60 जांता मूनिय आट रही ती है तो उन्हों को बिरुट करना कही रहा है कि 10-15 लोग आये ते 10-15 अगनी 50 ज़र तो भारी पर जाएगा तो कहीं ने कहीदा सबसे बरी घंडी बात के आये कि जब भी आनि कशारी अगर कई भी पोस्ट करते हैं तो उनके जो समर्था के उनके ठाय में कितना अच्छा गंदा गंदा गाली देते हैं उनके अस्रीन बात खुद है सब एक आईडी बना बना कर गंदा गंदा गाली यह इसके लिए कशारी अच्छा को मना नहीं करते हैं पुरा पोस्ट देखिए कितना गंदा यूटूब देखिए बढ़ा हुआ है गंदा गंदा गाली से तो कितना बुरा परदाव परेगा जिनके अवकाद नहीं है वो भी गाली दे रहे हैं खीगा सुदिज जी आपने अपना पक्ष रखा हां बताईए क्या करें नहीं और हम क्या करें और मुझे निकाल दे रही है सब्सक्राइब करें गाली गया करते हैं कित दैज करना कि अगरदाश मैं बर्दास कर रहा हूं लेकिन इव्ला शार समच्छन भार पनात कर रहा है कि देखिये उनका मुक्सijd सिर्प ये है कि महाराज़न चुनाव में बारasında का है इसे उनका मक्सद वर्शन को इनका कि अदर वायह है जादों को इधर उधर कराते तो उन्हें लर्दना नहीं है इभाझाओं आधाए मेरा लगा रहे है, हमेरे परिवार पर फिजा मेस आएगाते हैं, कि अधर मैं गलत कुँगा तो आप लोग आप लोग भी है बिद्ग जरूर पता होगा आपको जरूर पता कलेगा आपको क्या लगता है कि मैं वहां पर गया करूंगा नहीं लगता है उनके एक अधमी के करने से आप माँ गयेगा अहाम कर रहा है कि मैं आपकी बात को और लोग लोग बहुत लोग आपकी बात सुनेंगे इस माध्यम से लाइफ सीटीश के माध्यम से और हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि दोनों पर गश्क कीबात जनता तक पहुँचे उसके बाद जनता सोचे और फैसला करें बहुत धन्यवाद सुधीर जी आप हमसे जुड़े आपने अपनी बात रखी आपका शुक्रिया